राधे राधे दोस्तों, मैं आचार्य पंडित गंगाधर शास्त्री यूट्यूब चैनल ज्योतिष गंगा में आपका फिर से एक बार स्वागत कर, स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं आपको बता रहा हूं कि आपकी कुछ समस्याएं, नाना प्रकार की समस्याएं होती है गृहस्थ जीवन में, जिसमें से आप कुछ समस्याओं का निदान सामान्य टोटके से उसको कर सकते हैं। उसके विषय में आज आपको मैं बताता हूँ। बहुत प्रकार की समस्याओं के विषय में बताऊंगा। आप इसे अवश्य सब्सक्राइब करें, शेयर करें चैनल को और बेल आइकॉन को अवश्य टच करें, जिससे मैं जो भी नया वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको सर्वप्रथम मिल जाएगा। तो आइए दोस्तों, मैं सर्वप्रथम बताता हूं आपको, कन्या के विवाह में अगर विलंब हो रहा हो तो आपको क्या करना है। छोटी से छोटा छोटा टोटका क्या करना है जिससे आपका समस्या का निवारण हो जाए। दोस्तों, अगर आपकी कन्या के विवाह में विलंब हो रहा हो या कन्या के लिए योग्य वर की तलाश पूरी नहीं हो रही हो तो आप क्या करें कि किसी भी गुरुवार को नहा धो, प्रातः काल नहा धोकर बेसन का लड्डू बनाएं और वह बेसन का लड्डू 109 होनी चाहिए। फिर पीले रंग के टोकरी में पीले रंग का कपड़ा बिछाकर उन लड्डुओं को उसमें रख दें तथा अपनी श्रद्धानुसार कुछ दक्षिणा रख दें। पास के किसी शिव मंदिर में जाकर विवाह हेतु प्रार्थना कर घर आ जाएं और उस लड्डू को वहीं दान कर दें। इससे आपका, आपकी सारी समस्याओं का निदान होगा और योग्य वर का जो तलाश आप कर रहे हैं वह आपको मिल जाएगा और कन्या के विवाह में विलंब नहीं होगी। उसके बाद फिर क्या करना है आपको, अगर आपके ज़्यादातर कार्य असफल हो रहे हैं, आप लाख प्रयास कर रहे हैं लेकिन कार्य में सफलता आपको नहीं मिल रही है, तो आपको क्या करना है कि आपके आप चाहते हैं कि आपके द्वारा किए गए कार्य सब सफल हो जाए, लेकिन कार्य के प्रारंभ होते ही उसमें विघ्न आ जाते हैं और वह असफल हो जाता है। तो उसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों कि इसके लिए आप यह करें कि प्रातः काल कच्चा सूत लेकर सूर्य के सामने मुंह खड़ा मुंह करके खड़े हो जाएं। फिर सूर्य देव को नमस्कार करके ओम ह्रीं घृणी सूर्या सूर्य आदित्य श्रीम मत मंत्र को बोलते हुए सूर्यदेव को जल चढ़ाएं। जल में रोली, चावल, चीनी तथा लाल पुष्प डाल दें। इसके पश्चात कच्चे सूत को सूर्यदेव की तरफ कर, करते हुए गणेश जी का स्मरण करते हुए उसमें सात गांठ लगाएं। इसके पश्चात इस सूत को किसी खोल में रखकर अपनी कमीज की जेब में रख लें, आपके बिगड़े कार्य बनने लगेंगे। उसके बाद दोस्तों, घर गृहस्थी को सुखी बनाने के लिए आपको क्या करना है, घर गृहस्थी में अगर विघ्न हो, बाधा हो, समस्या हो तो उसको सुखी बनाने के लिए आपको क्या करना है कि जो भी आता है असमय ही खत्म हो जाता है।
जो भी आता हो और समय ही खत्म हो जाता हो, रसोई में बरकत नहीं रहती है। ऐसी स्त्रियों को भोजन बनाने के बाद शेष अग्नि को न बुझाएं और जब सब जलकर राख हो जाए तो राख को गोबर में मिलाकर रसोई को लीप दें। फर्श हो तो उस राख को पानी में घोलकर उसी पानी से फर्श में उस पानी को फर्श पर डाल दें। यह क्रिया कई बार करें। घर गृहस्थी का छोटा मोटा सामान, गिलास, कटोरी, चम्मच आदि सदैव बने रहेंगे, गायब नहीं होंगे, कुछ टूटेंगे फूटेंगे नहीं। दोस्तों, गर्भ धारण के लिए जिसको गर्भ नहीं धारण हो, हो रहा हो उसको क्या करना है कि आप को मंगलवार के दिन कुम्हार के पास जाएं और उससे प्रार्थना कर मिट्टी के बर्तन वाला डोरा ले आएं। जिस डोरे से वह मिट्टी के बर्तन को काटता है उस डोरा को उसको उससे किसी प्रकार मांग कर ले आएं। अगर वो कुछ चाहता हो तो उसे दे भी दें, लेकिन उस डोरा को लाएं और उसी उसे किसी गिलास में जल भरकर उसमें डालकर कुछ रख दें और कुछ समय पश्चात घंटा, दो घंटा, तीन घंटा के बाद उस डोरे को निकाल लें और वह पानी पति पत्नी दोनों पी लें। यह क्रिया केवल मंगलवार मंगलवार को ही करनी है और अगर संभव हो तो उस दिन पति पत्नी अवश्य रमन करें। गर्भ की स्थिति बनते ही उस डोरे को हनुमान जी के चरण में जाकर अर्पित कर चले आएं। आपको अवश्य सफलता मिलेगी, गर्भधारण अवश्य होगा। दोस्तों, बेरोजगारी दूर करने के लिए क्या उपाय करना है आपको? अगर आप बेरोजगार हैं और बेरोजगारी दूर नहीं हो रही है, कहीं कोई काम नहीं मिल रहा है, तो उसके लिए आपको क्या करना है कि अगर आप मारे मारे फिर रहे हैं, कोई कहीं कोई रोजगार नहीं मिल रहा हो, तो आपको क्या करना है कि एक दाग रहित नींबू को लीजिए जिसमें किसी प्रकार का दाग नहीं हो, और चौराहे पर जाकर 12 बजे से पहले जाइए। 12 बजे से पहले जाकर और उसे चार हिस्से में काट दीजिए। काट कर चार हिस्सा उसका कर लीजिए और चारों दिशाओं में दूर दूर फेंक दीजिए। फलस्वरूप बेरोजगारी की समस्या आपकी निश्चित रूप से समाप्त हो जाएगी। दोस्तों, अगर आपके परिवार में कोई रोगग्रस्त हो और वह रोग जल्दी नहीं जा रहा हो तो उसके लिए आप क्या करें कि आप एक देसी अखंडित पान, एक पान का पत्ता लें जो टूटा फूटा नहीं हो कहीं, डंठल सहित लें और उसमें एक गुलाब का फूल और कुछ बतासे, दो पांच बतासे, पांच बतासे को ले लें और उस पान में रखकर और रोगी के ऊपर से 31 बार उतारें और उतारकर अटोक चौराहे पर रख दें, कोई आपको टोके नहीं।
अटोक चौराहे पर जाकर रख दें। इसके प्रभाव से रोगी की दशा शीघ्रता से सुधर जाएगी, उसके रोग समाप्त हो जाएगा। तो आइए दोस्तों, आज मैं कुछ समस्याओं का निदान आपको बताया है, फिर उसके बाद मैं बताता रहूँगा। आज मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देता हूँ। राधे राधे।